हेलो ब्रेंट्स कैसे आप सब आई होप आप से बच्चे होंगे और आप सब की बड़ाए बेची चल रहे होगे तो पिर विद्यारतियों आज की इस क्लास में हम तत्सा आठ गणित विश्य के तहट आपकी प्रशनवाली 3.3 को स्वाल्व करना से कहेंगे इससे पहले हमने आपकी अध्यातीन चतुर भुजो को समझना के तहट प्रशनवाली 3.1 और प्रशनवाली 3.2 और इससे पहले का जो भी बेसिक था उसको बहुत अच्छे से पढ़ लिया है उसे गड़ी में आज हम प्रशनवाली 3.3 को स्वाल्व करना सिखेंगे तो प्रशनवाली को हल करने से पहले जैसा कि हमारा नियम है हम सबसे पहले इस प्रशनवाली से संबंदी जो भी बेसिक है उस बेसिक को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और उसके बाद हम बढ़ेंगे प्रशनवाली की तरफ ताकि प्रशनवाली को हल करते समय हमें केसी भी परकार की कोई दिकत ना आए तो चलिए क्लास हम सरू करते हैं सबसे पहले बात करेंगे हम यहाँ पर चत्र बुजो के परकार के बारे में जिनकी हमें आपकी प्रशना वाले 3.3 को drab करने में जिरुवत पड़ेगी तो देखें सबसे जो पहला परकार है वो है समलंब चत्र बुज कौनसा है समलंब चत्र बुज इसकी परिवासा क्या है तो समलंब एक ऐसा चुत्र बुज होता है जिसमें बुजाओ का एक यूग्म एक यूग्म मतलब एक जोड़ा कैसा होता है समांतर होता है पुजाओ का एक युग्म, क्या होता है, समांतर, अब देखो समांतर का मतलब क्या है, समांतर का मतलब ये है, कि पुजाओ का एक ऐसा जोड़ा, जो आपस में कैसी हो, दो समांतर रेखाएं, समांतर रेखाओ का मतलब क्या होता है, समधन अंतर, देखो, समधन अंतर, यानि क इनके बीच की जो दूरी है वो सदेव और सदेव कैसे रहती है समान होती है इस वजह से ये कभी भी एक दूसरे को क्या नहीं करती एक दूसरे को काटती नहीं तो समलम चत्र बुज के अदर बुजाओं का एक जोड़ा क्या होता है समानतर होता है जैसा कि पहले वाले चित्र में आपको दिख रहा है कि ये A B बुजा A B बुजा, C D बुजा के क्या है? C D बुजा के समानतर है AB बुजा समानतर है कौन से बुजा के CD बुजाती ये दोनों की बीच की जो दूरी है वो सदेव और सदेव क्या होगी समान होगी इस वज़े से ये दोनों रेखाएं एक दुसरे को कभी भी काट नहीं सकती है इसी तरह आकरती नंबर दो में देखो ये जो तीर का निसन दिख रहा है आपको ये दोनों बुजा कैसी है आपस में समानतर है यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि PQ बुजा किसके है RS बुजा के समानतर है PQ बुजा RS बुजा के क्या है समानतर है इसी तरह तीसर चित्र के अंदर यहां पर देखो जो AB बुजा है यह जो आपको तीर का निसन दिग रहा है यह वाली बुजा के आपकी CD बुजा के क्या है समानतर है तो AB बुजा, CD बुजा के क्या है समानतर इसी तरह अगले चित्र के अंदर मैं नाम दे देता हूँ P, Q, R और S तो यहाँ पर जो P, Q बुजा है वो आपके R, S बुजा के क्या है समानतर है तो यानि की एक ऐसा चित्रुबुज चतुरुज की परिवास आपने पिछली क्लास में देखी थी कि चार भुजाओ से गिरी हुई एक बंद आकरती को क्या कहा जाता है, चतुरुज कहा जाता है तो यहाँ पर ये चो चारो आकरती आपने पड़ी ये क्या है समलम्ब है कि इनके अंदर कम से कम भुजाओ का एक जोड़ा क्या है समानतर अब देखो साइड के अंदर जो आपको दूसरे चित्र दिख रहे हैं ये आपस में समानतर यानि इनके अंदर भुजाओ का एक भी जोड़ा समानतर नहीं है देखो पहली आकरती भी समलम नहीं है दूसरी आकर्ती ये दूसरी आकर्ती भी क्या नहीं है दूसरी आकर्ती भी आपकी सम्मलम नहीं है और आपकी तिसरी आकर्ती भी सम्मलम नहीं है क्योंकि इनके अंदर बुजाओ का जो एक युक्म या जो जोड़ा होता है वो क्या नहीं है वो आपका सम्मलम नहीं है अब ग एक कैसी युग्म होता हुथ सभी हुजाओ का इक युग्म होता यहां पर कम है समान तर्粉 लेकिन यह क्या नहीं है जिसलिए नहीं है ठीक इसमें पांच बुजाए हैं ये क्या है आपका ये आपका एक बहुबूज है क्या है ये आपका एक बहुबूज है और हमें पता है कि चुतरबूज के अंदर कितनी बुजाए होती है च्यार बुजा होती है, लेकिन दूसरी बाद के लिए आकरती के अंदर कितनी बुजा है, आपकी पांच बुजा है, ये पांच बहुबुज है, इस वज़े से ये आपका समलम चत्रुबुज नहीं है, तो हमने यहां पर क्या देखा, कि समलम एक ऐसा चत्रुबुज होता है जिसमें बुजाओ का एक युग्म, यानि एक जोड़ा कम से कम क्या होता है, समानतर होता है, आगे बढ़ते हैं, पतंगा का चत्रुबुज या इससे हम कहते हैं पतंग, इसकी विशेस्ता क्या है, तो देखें, पतंग एक विशिष्ट परकार का चत्रुबुज है, या है पतंगा कार चुत्रभूज की अंदर क्या होता है आपकी कम से कम दो आसन भुजाओ का यूगम क्या होता है कम से कम दो आसन भुजाओ का यूगम पाया जाता है यहाँ पर देखो आप ध्यान से देखोगे तो जो आसन भुजा हैं आसन भुजाओ के कम से कम कितने जोड़े मुझूद हैं यहाँ पर दो जोड़े मुझूद हैं आसन भुजाओ के कम से कम कितने जोड़े मोज़ुद होते हैं आसन भुजाओ के कम से कम दो जोड़े यहां पर मोज़ुद होते हैं यह सा कि आपको पहली आकरते में दिख रहा होगा कि आसन भुजा कौन कौन सी हैं तो आपकी देखो B C भुजा यह देखो बराबर है किसके C बी बुजा के, तो आपकी बी सी बुजा, बी सी बुजा किसके बराबर है, बी सी बुजा बराबर है, सी डी बुजा के, और ए बी बुजा, ए बी बुजा किसके बराबर है, ए बी बुजा बराबर है, ए बी बुजा के, तो यहाँ पर हमने क्या देखा, कि पतंगा का, जो आ यूग्म में यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं तो यहाँ परम लिख सकते हैं कि पतंगा कार चत्रभुज के अंदर आसन भुजाओ के दो यूग्म आसन भुजाओ के दो यूग्म समान लंबाई के होते हैं आसन भुजाओ के दो यूग्म समान लंबाई के होते हैं ठीके यह पहले आकर्ती में देखो पहले आकर्ती में A B भुजा और A D बुजा क्या होती है यह तो समझाओ देखे आसन भुजा की परी बसा लिख लेता हूँ आसन भुजा आसन भुजाए तो आसन भुजा देखो A B और A D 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 और B C और C D अब इसको हमने आसन भुजा क्यों कहाँ कि जहाँ पर एक भुजा समाप हो दी है वही से दूसरी भुजा शरू होती ठीके तो हम लिखेंगे क्योंकि क्योंकि जहाँ पर एक भुजा क्या होती है समाप होती है वही से दूसरी भुजा क्या होती है वही से दूसरी भुजा सरू होती है जहाँ से एक भुजा जहाँ पर एक भुजा समाप होती है वही से दूसरी भुजा क्या होती है वही से दूसरी भुजा तो पतंगा का आकरती के अंदर आसन भुजाओ के दो युग्म क्या होते हैं बराबर होते हैं ठीक है आसन भुजाओ के दो युग्म बराबर होते हैं जैसा कि दूसरी आकरती में दिख रहा है जैसे यहां पर मैं नाम देता हूँ पी यू आर और एस तो यहां पर देखो पी एस भुजा बराबर होगी एस आर के और पी क्यू बुजा यह यहां पर देखो, क्या से आकरति होगी, आपकी पतंगा का चुत्रुपुए, पिर यहाँ पर देखो यह पतंग नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि यहाँ पर देखो यह आसन बुजाए नहीं है आपस में क्योंकि बीच के अंदर एक दूसरी बुजा आगई शुध्मा आपके यह बराबर नहीं है, इस वजय से यह पतंगा reference नहीं आगे श्खुच में आगे बढ़ते हैं, समांतर चत्रूपुज सबसे dua D Water टरो पोर्फ टो समांतर चत्रोपुज ही है ऑग्जा की नाम संकेत करता है यह जो पता रहा है समांतर चुत्रपूज यह क्या है यह आपका एक चुत्रपूज ही है इसका सम्मंद किसे है समांतर रेखाव से तो यह समांतर रेखाव के दो यूगम से मिल्कल बनी है यानि कि समांतर चुत्रपूज के अंदर समांतर रेखाव के दो यूगम पाए जाते हैं पहली विसेस्ता क्या है कि समांतर चुत्रपूज के अंदर आपके समांतर रेखाव के कितने यूगम पाए जाते हैं समांतर रेखाव के दो यूगम पाए जाते हैं जबकि समलंग में कितना था? सम्नलम के अंदर समांतर के यूगम मझूद था समांतर 논रे का गया होते है, समांतर रेकाऊ के दो यूगम मजूद होते है या दूसरे सब्दों में कहे, समांतर चत्रभूझ, ऐसा चत्रभूझ होता है giसकी जो सम्मुक बुजाय होती है, आमने सामने की बुझाएं वो कैसी होती है वो आपकी समानतर होगा तर देखें जैसा कि आकरती नंबर एक में आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एबी बुझा किसके समानतर होगी एबी बुझा समानतर होगी बी सी के और जो एडी बुझा है वो किसके समानतर होगी एडी बुझा समानतर होगी बी सी के ठीक है फिर यहाँ पर देखो दूसरे आकरती के अंदर यहाँ पर क्यूपी क्यूपी किसके समानतर है एस के और QS किसके समानतर है पी आर के फिर देखो तीसरी आकरती में LM किसके समानतर है ON के और LO किसके समानतर है MN के तो यानि कि समानतर चित्रबुज के अंदर आमने सामने की जो बुजा है वो कैसी होती है, समानतर होती है फिर देखो यह समानतर चितरुपुझ नहीं है क्यों नहीं है, क्योंकि देखो यहाँ पर इनके आमने सामने के जो बुझा है पहली आकरती में A, B, C, D के समानतर जरूर है लेकिन A, C है, वो B, D के समानतर नहीं है इस वज़े से याकरति समानतर चित्रुबुज नहीं है दूसरी आकरती में कोई भी भुजा, आपस में संभुच भुजा आगो समानतर नहीं है तिस्री आकरती के अंदर आप जहान से देखोगे तो यहाँ पर A B भुजा, A B भुजा, E D भुजा के समानतर है और BC भुजा इसके समानतर है आपके BC भुजा FE के समानतर है लेकिन आप द्यान से देखोगे तो इसके अंदर कितने भुजा है इसके अंदर पांच भुजा है इस वज़े से चत्रुबुज नहीं है ठीक है? तो समांतर चत्रबुज की सबसे महत्रपुण की जिस्ता है कि इसकी सम्मुख बुजा है आमने सामने की बुजा कैसी होती है? समांतर होती है अगली विजिस्ताओं की बात करें समांतर चत्रबुज की अव्याव सबसे पहले सम्मुक बुजा है सम्मुक बुजा का मतलब आमने सामने की बुजा है तो देखें आमने सामने की बुजा है कौन सी है AB बुजा AB बुजा की सामने कौन सी बुजा है CD बुजा या DC बुजा तो AB बुजा और CD बुजा आपस में कैसी होगी समानतर होगी AB बुजा और DC बुजा अपस में समानतर होगी फिर AD बुजा किसके समानतर होगी DC बुजा गी तिक ये इसकी सम्मुख बुजा है फिर आगे सम्मुख कौन आमने सामने के कौन तो कौन A का सम्मुख कौन कौन होगा कौन C, और कौन B का सम्मुख क्या होगा, कौन B, तो कौन A और कौन C सम्मुख कौन है, और कौन B और कौन B क्या है, आपके सम्मुख कौन है, आगे बात करें, आसन भुजाओ के, तो आसन भुजाओ के, तो आसन भुजाओ कौन कौन सी है, देखो, A, B, A, B, और आपका BC, क्यो क्योंकि जहां पर A B बुजा समात हो रही है वही से B C बुजा सरू हो रही है फिर B C और C D B C और C D बुजा ताप रागे लिका है B C और C D बुजा क्योंकि जहां पर B C बुजा समात हो रही है वही से C D बुजा सरू हो रही है फिर C D बुजा और D A बुजा कौन से बुजा, CD बुजा और BA बुजा तिकि जहां पर CD बुजा समाप्त हो रही है वही से DA बुजा सरू हो रही है और फिर BA बुजा और AB बुजा तिकि जहां पर BA समाप्त हो रही है वही से आपकी AB क्या हो रही है सरू हो रही है तो आसन भुजाओ कि कितने जोड़े मुझी दिया है यहां पर चार, कॉन कॉन से मैं फिर्स लिए लिए लेता हूं, A, B, A, B, C, फिर, B, C, and C, D, B, C, and C, फिर, B, A, B, A, B, A, and A, B, फिर, और superstition, O, B, A, C, D, And, B, A, यह आचन आसन भुजाओं के छार जोड़े यहाँ पर मोजुद थिक आगे बात करते हैं आसन कौन आसन देखो कौन कौन से हैं कौन A और कौन B क्योंकि दोनों ही उबेनिष्ट भुजा के अंतर पर बने हैं है ना A कौन देखो A B भुजा और B C भुजा इन दोनों के अंदर ये जो भी बिंदू है ये क्या है आपका उबेनिष्ट है तो A B भुजा और B C भुजा कोण सी है आसन भुजा है तो देखो कौण A और कौण B कौण से कौण है आसन पौण फिर कौण B और कौण C और कौण C और कौण D और कौण D और कौण A ये सब क्या है आपके आसन पौण क्या है आसन पौण जो करम से एक ही बुजा के दोनों की नावरों पर बने हुए है आगे बात करें समानतर चत्रुपुज के गून की इसकी बात करते हैं समानतर चत्रुपुज के गूनों की क्या होगी और ad была आपकी bc बुजा के क्या होगी, बराबर होगी, जैसे अbभ०जअ यदि 4cm है तो cd बुजअ भी कित्की है, 4cm, यदि ad बुजअ 2cm है तो bc बुजअ भी कित्की होगी, 2cm, यानि समंभ बुजअ किसी होती है, बराबर मापकी फूती है, दूसरा समान्तर चत्रुपुज के सम्मुख कौन कैसे होते हैं बराबर होते हैं यानि जितना कौन A होगा उतना का उतना कौन C होगा और जितना कौन B होगा उतना का उतना क्या होगा कौन D होगा तो दूसरी विशेष्था है कि समानतर चत्रभूज के सम्मुख कोन आपस में बराबर होते हैं आगे बात करें समानतर चत्रभूज के आसन्न कौन कैसे होते हैं समपूरव का मतलव है कि दो कौनो का योग is 180 टो देखो यांपर आशन्ध कौन-क केदना होगा手के पकोने ओर भॉण योनलों ऑर सनका के आगे होगा है 180 देखो कतना होगा 113 कि विर्षा मैं एकलिपल पाकी और में में बैड़न क योग कोई शन्सिटिक जाए ओर कॉन डी इंदो नूगा योको कितना होगा 1808 टी और कॉंडी और लूग ए इनूगो कितना होगा 180 град समानता चत्रुमझ के आसना पहुनों का योग कितना पाँ स्बुत समान्तर चत्रबुज के विकर्ण एक दूसरे को परस पर समद्विभाजित का मतलब है समान्द दो भागो में विवाजित करते हैं ठीके यानि समानतर चुत्रपूज की जो विकर्ण हैं, क्वण क्वण से हैं यहाँ पर, एक तो विकर्ण आपका AC है, आमने सामने के सिर्थों को मिलाने वाला रिखा खण, तो क्वण सा है AC और एक क्वण सा है आपका BB, तो AC विकर्ण क्वण से हैं, AC and BB, यह दोनों दूसरे को, परती छेदू बिंदू पर जहां परकाट रहे हैं, वहां से दो समान भागों के अंदर विपाजित करेंगे, यानि देखो, A, O, A, O, A, O, इसके बराबर होगा, O, C के, और O, B, इसके बराबर होगा, O, B, बराबर होगा, O, B के, उस समानतर चुत्रपूज के चार सबसे महतुपन गून हो गए, आमने सामने की बुजाए, क्या होती है, आमने सामने की कौन बराबर होते हैं, आसंद कोनों का योग 180 डिगरी होता है, और विकर्ण एक दूसरे को, दो समान भागों के अंदर विपाजित करते हैं, ये चार महतुपन गून है, आपके सम प्रियोग करते हुए स्वालु करना सिखेंगे। देखें, सबसे पहले प्रशन संख्या एक ABCD एक समांतर चत्रुपुज है। कौन सा चत्रुपुज है? समांतर। प्रते कथन को प्रिभाषा या प्रियोग किये गून के द्वारा क्या करना है? पूरा करना। सबसे पहले हमें पता है कि समांतर चत्रुपुज हैं, तो आमने-सामने की बुजह क्या होगी? बराबर होगी। और AD भुजा, AD भुजा किसके बराबर होगी, BC भुजा के बराबर होगी, पहला कुन हमने पढ़ा कि समांतर चत्रुपुच की सम्मुख भुजा बराबर होती है, फिर आगे बने पढ़ा कि सम्मुख कौन बराबर होते हैं, कौन A किसके बराबर होगा, कौन C के, और कौन B कि यो कितना होता है 180 degree और अगला गून क्या था कि वीकन एक दूसरे को प्रस पर समधी बाजित करते हैं तो O A, O A किसके बराबर होगा? O C के और O B किसके बराबर होगा? O B के यह चीजे अभी हमने पीछे basic के दौरान बहुत अच्छे से पड़ी है तो सबसे पहले देखो AD भुजा, AD भुजा, AD किसके बराबर होगी? BC भुजा के बराबर होगी तो यहाँ पर आजाएगा BC, तो यहाँ पर मैं solution लिख लेता हूँ solution AD भुजा के, कारण क्या लिखेंगे? क्योंकि समांतर चत्रुबुज की सम्मुख भुजाए क्योंकि समांतर चत्रुबुज की सम्मुख भुजाए क्यासी होती है बराबर होती है बराबर माप की होती है समांतर चुत्रुपुच की सम्मुक बुजाए कैसी होती है बराबर माप की होती है दूसरा कौन B C B कौन सा कौन? कौन C कौन? किसके बराबर होगा? कौन A के बराबर होगा? लिखेंगे कौन B A B के? क्यों कारण क्या है? लिखेंगे क्यों कि समांतर चत्रुगुज के समुख कौन? कैसे होते हैं? बराबर होते हैं. लिखेंगे समांतर सत्रोगोच के सम्मुक पॉर्ण कैसे होते हैं? बराबर होते हैं ठीक है? आगे तीसरा OC OC किसके बराबर होगा? O, A के पारंद क्या ले कहेंगे समानतर चत्रोगोच के विकन एक दूसरे को प्रस्प्र क्या करते हैं? सम्दी भाजित करते हैं क्योंकि समानतर चत्रोगोच के विकन क्योंकि समानतर चत्रोगोच के विकन एक दूसरे को सम्दी भाजित प्रमान दू भागों में क्या करते हैं विबाजित करते हैं एक आगे देखो छोथा क्या है क्या है कि समानतर चत्रुबुच के आसमन कौन कैसे होते हैं संपूरब होते आपके समानतर चत्रुबुच के आसमन कौन का मतलब अगल भगल के कौन कैसे होते हैं संपूरब होते हैं संपूरब का मतलब है दूनो कोन का योग इतना होगा 180 तो यह था आपका फ्रश्न संक्या एक आगे बढ़ते हैं प्रश्न संक्या दो निम्न समानतर चत्रुबुचो में देखो वन्स चत्रुबुच ए अंतर चतरपुर में एक्सवाइज एड के मानों को ज्याद की थिया हमें एक्समाइज और ज्याद करके बता है ठीके बेकुट सब्सेपहले लिखेंगे इदर स्वाल्यूशन हमें देख सबसे पहले पता है कि आसना कौनों का यो कितना होता है 100 C तो कौन B पलस कौन C बराबर 180 डिगरे कौन B और कौन C उन्नों कर सो कौन है आसन अगल बगल के कौन तो इन दोनों का यो कितना होगा 180 डिगरे लिख देंगे यहाँ पर ब्रेकेट में समानतर चत्रगूच के आसन पौन सम्पूरब होते हैं क्याल केंगे समानतर चत्रगूच के आसन पौन जैसे होते हैं सम्पूरब होते हैं तो यहां से देखो हमें कौन सी का मन कितना मिल जाएगा कौन C बराबर 180 डिगरी माइनस 100 डिगरी ठीके तो कौन C बराबर कितना रा गया 80 डिगरी वासी कितना आ गया आप। इस सम मुध कर मांतर चत्रगुच के वाइब क्यासे होते हैं बराबर होते हैं सम्नुफूर बराबर होते हैं अगे लिफेंगे और कौन B बराबर कौन B बराबर या कौन B नहीं लिखना है आपको तो सिंपल आप ऐसे भी लिखते हैं कि कौन Y बराबर कितना होगा 100 डिखरी क्या लिखना तो लिख ले कौन B बराबर क्या होगा कौन B यानि की Y बराबर 100 डिखरी विए कारण नो कहें गे समांतर चुत्रे़भूज के सम्मुख कोन गयासे होते हैं बराबर होते ह wartime सामांतर सत्रबूज के समूख कौण बराबर होते हैं कुझे कौण भी यह जी 100 हैं तो कौण वाय या कौण डी कितना होगा 100 होगा किसी तरह कौण C किसके बराबर होगा कौण A के बराबर है आगे लिखेंगे पॉन C बराबर पॉन A, बराबर X बराबर Y, X बराबर सौरी J, X बराबर कॉर्सा होगा, X बराबर होगा आपका J, X बराबर J, इसको में मिटा देता हूँ एक मिन्ट, यहां पर क्या लगेंगे? एक्स बराबर लिग देंगे आपका जेड, बराबर में कितना? यह अस्य यह तो यह भी कितना होगा? यहेस बनी रильно ontर चीघ समुख कोन क्या होते हैं? बराबर होते ही, यहीं हमें क्या करना था? यहीं में हल करके बताना था तो अब लिख सकते हैं या लाश्ट में कि अतर X बराबर कितना आया 80 degree 5 बराबर कितना आ गया 100 degree और Z बराबर कितना होगा Z बराबर 80 degree होगा यही आपका क्या है यही आपका हल है आगे देखो प्रश्न संक्या दो का दूसरा, यहाँ पर देखो, यहां से तो X और 50, X प्लस 50 डिगरी, बराबर 180 डिगरी, कारण क्या है? आसन न को, यहाँ आसन न कोण, यानि अगल भगल के कौण, यहाँ कितना होता? 180 डिगरी, यहाँ से मुझे X का मान निकलना है, तो 180 डिगरी, माइनस 50 डिगरी, यहा आगया? X का मान आ गया 130 डिगरी, तो यजी देखो, X एकस 130 डिगरी है, तो आपका य पी कितना होगा 130 डिगरी, यहाँ पर देखो, X बराबर Y बराबर 130 डिगरी, कारण क्या है? सम्मूख कौन, आमने सामने के कौन, और समानतर चत्रगोज के अंदर, आमने सामने के कोन क्य होते हैं बराबर होते हैं ठीक है फिर देखो अगर आप यहां पर ध्यान से देखो गये तो यह 130 आ गया यह कितना आ गया पत्चास और वाय कमान भी कितना आ गया 130 है वाय कमान भी कमान भी आ अब जेड का ये वाला कौन है? ठीक है? या आप ऐसे भी देख सकते हैं कि जेड और कौन एक्स कौन है? आपके संगत कौन है? अगर आपको ऐसे पता नहीं चल रहा है तो देखो इस कौन का मैं कुछ नाम दे देता हूं कौन M? तो देखो कौन M कितना होगा? M बराबर हो पर मय आपक पूर्ड ये पचाश डईगरी है तो ये भी कितना होगा पता है कि जो जेड है जेड ऐसे नीकालते हैं 147 डिगृष मईनस अंतव ये हमने 3.2 में पड़ा था है न या कहा सकते है कि यह आपर क्या बंद रहा है सरल रेखी क्यूंग यह बंद रहा है यह भी आप क्या सकते हैं वह फी तरीका सही है सो देखो जेड़ बराबर 180 कितना है पत्चास तो जेड़ बराबर कितना जाएगा पैसो तीस तीज़ दिगरी यह होगा आपके X, Y और Z का मान, X का मान 130, Y का मान भी 130 और Z का मान भी 130 आगे बढ़ते हैं, आगे बात करें हूं, प्रश्न संक्या 3 की तो प्रश्न संक्या 3 आपके सामने दिया हुआ है यहाँ पर आप जहान से देखोगे, तो X बराबर कितना होगा 90 डिगरी यह नपे हैं, तो यह भी कितना होगा नपे, कारण क्या है, सिर्सा भी मुख कौन, आमने सामने के कौन तो यहाँ पर लिख देंगे, कि X बराबर नपे डिगरी कारण क्या लिखेंगे, सिर्सा भी मुख कौन क्या होता है अभी मैं समझाता हूँ फिरसा भी मुखे कौण देखो जब दो सरग रेखा है एक दूसरे को इस तरह काटती है तो ये जो आमने सामने के कौण होते हैं ये आपस में बराबर होंगे कौण 1, कौण 2 के बराबर होगा और कौन 3 किसके बराबर होगा कौन 3, कौन 4 के बराबर होगा तो यहाँ पर देखो यह 90 डिग्री है तो यह भी कितना होगा 90 डिग्री हो किर आप ध्यान से देखोगे तो Y, X और 30 30 डिग्री यह तीनों कौन यह जो उपर आपका त्रीबुच बन रहा है यह त्रीबुच के तीनों कौन का यह जो इतना होता है 180 डिग्री यहाँ पर लिख देएंगे कि X पलस Y पलस 30 डिग्री बराबर 180 डिग्री कहाँ पर इधर देखो X, Y और 30 डिग्री आपर कौन सा नियम लगेगा त्रीबुच का कौन योग गुन दिरम कि त्रीबुच के तीनों योग उनों का योग गुन से अब देखो X का मन कितना है 90 डिग्री Y का मन हमें ग्याद करना है पलस 30 डिग्री बराबर 180 डिग्री यहाँ से मुझे वाय निकलना है तो 180 डिग्री माइनस 90 और 30 कितना हो गया 120 डिग्री तो Y का मन कितना आ गया 60 डिग्री Y का मन कितना आ गया Y का मन आ गया आपका जिट्टा जेड, तो ये वाला कौन? इस कौन के बराबर होगा? ये वाय कौन है? ये कौन कौन सा है? जेड कौन. जिब भी आपको ऐसी आकर्ती या ऐसी आकर्ती मिले, तो ये जो कौन है? ये आपसमे के कलाते हैं? deiक आंतर कौन. यहां पर लिख देंगे बराबर y बराबर 60 कारण लिखेंगे एकांतर कौन कौन से कौन एकांतर कौन तो आपके पास सभी कौनों के मान आगे एक्स का मान आ गया 90 वाय का मान आ गया 60 और जीड़ का मान भी कितना आ गया 60 ठीक आगे बढ़ते हैं दूसरे का चोथा प्रश्न दूसरे का चोथा तो यहां पर आप ज्यान से देखोगे तो यह 80 डिगरी हैं यह भी कितना होगा 80 डिगरी तो यहां पर देखो हम आसानी से लिख सकते हैं कारण है संगत कौन का मतलब क्या है कि यहां पर देखोगे दो समांतर रेका हैं तो इस सरल रेखा के एक ही तरफ के जो कौन होते हैं, वो आपस में बराबर होते हैं, जब दो समानतर रेखाओ को ये किसरी रेखा काटती हैं, तो इस रेखा के एक और के जो कौन होते हैं, ठीक है, वो कौन कैसे होते हैं, वो आपके संगत कौन होते हैं, जितना कौन अस्सी ह रहां पर एक्स कम आंपने कालना है तो एक्स प्लस सी डिगरी बराबर एक से डिगरी प़र अटीर ऐख तो आप यह जो आपका जेड है एक से एक सितना आया हमारे पास सो डिग्री तो यह भी कितना आयेगा सो डिग्री यह सो डिग्री है तो यह क्या बनेगा सरल रेखिक यूगम तो यह सो डिग्री तो कितना होगा असी डिग्री वैसे भी आप ग्यात तरके देख सकते हैं वो भी तरीका आपका सही होगा यह था आपका चौथा प्रश्न आगे बढ़ते ह य बराबर 112 डिग्री तारण क्या है सम्मुख कौन सम्मुख कौन ठीक फिर देखो फिर यहाँ पर 40 y और x यह क्या है यह कुपर त्रिपुच बन रहा है त्रिपुच के तीनों कोन होगा यह भी इतना होगा 180 डिग्री यहाँ पर देखो 40 40 डिग्री पलस आपका y पलस x बरागर 180 डिग्री तारण केंगे त्रिपुच के कौन योग गुण धरम से त्रिपुच के कौन योग गुण धरम से तो यहाँ पर देखो 40 डिग्री य का मान 12 डिग्री पलस एकस बराबर 12 डिग्री पलस एकस बराबर एकस बीद्री तो यह कवज का वैज वांगा वायका यह आ कंट आण य क्टो यड्री लुटी तो आध सो सिक थframes स्वाट्य मों य turn ku एक्स कोना आगया 28 तिघरे अब देखो जितना पॉन X है उतना का उतना क्या होगा कौशन mental होगा यहीं आप साइक्स कोन यही हो गई आपका हम ठीक कि अगया बड़ें प्रश्न संक्या तीन की तरफ क्या एक चत्रुबुज एबी सीडी समानतर चत्रुबुज वो सकता है यदी सबसे पहले हमें एक समानतर चत्रुबुज बनाना पड़ेगा तो देखें सबसे पहले हमें समानतर चत्रुबुज इतर बना लेते हैं क्या मिना लेते हैं समांतर चत्रुपुज देखो ये आपका एक समांतर चत्रुपुजी ही है सबसे पहले इसका नाम दे देते हैं A, B, C, और D सबसे पहली सरत पहली सरत क्या है देखो कौन D पलस कौन B बराबर 180 डिगरे क्या यह हो सकता है B और कौन D क्या दोनों का यह 180 डिगरे हो सकता है हाँ हो सकता है आयत के किसमें और व्रग के किसमें लेकिन हमें ऐसा हो ऐसा ऐसा जुरूरीक नहीं है सम लिख सकते हैं कि हाँ ऐसा हो सकता है हाँ ऐसा हो सकता है परन्तुप। यह हमेंसा सत्य नहीं होगा यह हमेंसा सत्य नहीं है ठीक है यह किसके केस में सत्य है तो यह आपके वर्ग और आयत इन दोनों के केस में क्या है सत्य है क्योंकि वर्ग और आयत का प्रत्य कौन कितना होता है 90 डिगरी इन दोनों के केस में यह बात सत्य है ठीक है बाकी के case में ये बात सत्या नहीं है ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा लेकिन याद रखें आयत के case में आयत आपका क्या नहीं है सुरी हाँ आयत और वरग के case में ये संबव है बाकी के case में ये संबव नहीं है आगे देखो दूसरी इस्तति दूसरी इस्तति क्या दे रखी है A B बराबर D C A B बराबर D C A B बराबर D C ये भी 8 cm है और ये भी 8 cm ये सकते हैं लेकिन ये आपकी 4 cm है और ये कितनी है 4.4 cm क्या ऐसा संभव है तुम कहेंगे ऐसा संभव नहीं है क्योंकि समांतर चित्रुपुज की जो आमने सामने की बुजय होती है वो दूनों कैसी होती है वो सभी आपस में आमने सामने की बुजय आपस में बराबर होती है लेकिन यहाँ पर देखो आमने सामने की बुजय बराबर नहीं बता रहा इसका मतलब ऐसा समानतर चित्रगु संभव नहीं है यहाँ पर आप चाये तो दूसरा चित्र भी बना सकते हैं दूसरा चित्र में इधर बना लेता हूं जैसा प्रशना में बोला है यह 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 बी यह सी और डी यह दोनों बुजा बराबर बताई है आठ सेंटीमेटर लेकिन यह कितनी बताई है चार सेंटीमेटर और यह बताई है चार पॉइंट चार सेंटीमेटर तुम कहेंगे कि नहीं नहीं क्योंकि क्योंकि समानतर चित्रगुज की सम्मुख भुजाए क्यासी होती है बराबर होती है समानतर चित्रगुज की सम्मुख भुजाए बराबर होती लेकिन यहां पर बराबर नहीं दी हुई है ठीक है लेकिन यहां आप चाहे तो लिख सकते हैं कि लेकिन यहां अबर बराबर है सीडी के बराबर आट सेंटीमेटर यह तो सही है लेकिन एडी नॉट इकवर टूए डिसके इस वजह से समभव नहीं है इस डिस्तती क्या देरकी है कि फॉन ये बराबर शिक्र डिउरी आर पॉर वरॉनिसी बेराबर पैसरड डिए क्या जाते हैं कि ईसकी आकरती बना लेते हैं है यह कौन A है और occurnd C ऐ डिया हुआ है कॉर 29 OK बड़ावर द्या हुआ है 65 क्या ऐसा संब़ है ? तो भी लिखेंगे कैपन यह बराभर 36 टथा ता बॉन सी बरापर 65 डिगरी संबव नहीं है सम्भव नहीं है क्योंकि समांतर चत्रभूज के सम्मूख पॉर्ण जैसे होते हैं बराबर होते हैं क्योंकि समांतर चत्रभूज के सम्मूख पॉन जैसे होते हैं बराबर होते हैं लेकिन आपर बराबर नहीं दिया हुए अथ ऐसा समानतर चत्रुभु संभव नहीं है आगे बढ़े प्रश्न संक्याच्या एक चत्रुभुज की कच्छी आकर्ती खींची ये जो समानतर चत्रुबुज ना हो परन्तु जिसके दो सम्मुख कंगों के माप क्या हो बाराबर तो देखो हमें ऐसी अकर्थि कैसे बना सकते हैं यहां पर आप ज्यान से देखोगे तो यहां पर आप ज्यान से देखोगे तो यह वाली बुजा इसके क्या दिखरी है आपको इसके बराबर दिखरी है और यह वाली बुजा इसके बराबर दिखरी है जैसे कौन ए यह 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 बी यह सी और यह बी तो सम्मुक क्या है। लेकिन ये समांतर चत्रूबज नहीं है। समांतर चत्रूबज देखो चिशन से लें हैं। तर लगून हो रही है, कि आपके जो सभी सम्मुक कोन है है। आपस में बराबर नहीं है, कौन B और कौन B यह आपस में बराबर नहीं हो सकते, साथी साथ आपके जो आसन्द कौन है, आसन्द कौन यापर संपूरक नहीं है, साथी विकर्ण एक दुसरे को प्रस्पर समधी बाजित भी नहीं करेंगी, तो यहाँ पर लिखेंगे solution के अंद क्या है, ABCD एक चत्रभूज है, जिसमें कौन A बराबर, कौन C बराबर 110 डिगरी है, ठीके, लेकिन यह समानतर चत्रभूज नहीं है, लेकिन यह एक समानतर चत्रभूज नहीं है, बल्कि क्या हो सकती है, बल्कि यह एक पतंग हो सकती है, या पतंगा का चत्रभूज हो सकता है, बल्कि क्या हो सकती है, बल्कि यह एक पतंग हो सकती है, ठीक, यह था आपका प्रश्न संक्या चा, आगे बढ़े प्रश्न संक्या पांच, किसी समानतर चत्रुबुच के दो आसन्द कौनों का अनुपात तीन अनुपात दो है तो सबसे पहले हम क्या बिना लेते हैं एक समानतर चत्रुबुच बिना लेते हैं ये एक समानतर चत्रुबुच है दो आसन्द कौनों का अनुपात इसको मान लिया, तीन अक्स, इसको मान लिया, दू एक्स तो देखें, सॉल्रीशन कैसे करेंगे लिखेंगे, माना चत्रुभुज के आसन्न पॉन माना चत्रोभुज के आसन पॉन, यह अगल बल्घल के कौन आसन पॉन क्या है 3x और 2x हैं इतने हैं 3x और 2x आगे लिए कहेंगे हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि समांतर चत्रबूज के आसन न कौन कैसे होते हैं समपूर अगल बगल के कौनों का योग कितना होता है 180 समांतर चत्रबूज के आसन न कौन समपूरक होते हैं समांतर चत्रबूज के आसन न कौन कैसे होते हैं समपूरक अतो 3x पनस्टू एक्स बराबर 180 डिगरी 3x और 2x को जोड़ा तो 5x बराबर 180 डिगरी एक्स बराबर 180 डिगरी बर्टे में 5 बराबर 36 डिगरी ठीक है तो अब अतो एक कौन 3x बराबर ये कौन कितना आया एक्स बराबर 180 डिगरी आगे लिग देंगे कौन A बराबर कौन C बराबर 180 डिगरी कारण लिगेंगे सम्मूख कौन इसी तरह कौन B बराबर कौन D बराबर 72 डिगरी सम्मूख कौन इस तरह हमारे पास इस चत्रुबूच के सारे कौन क्या होगे सारे कौन आगे बिल्कुल सरल था हमने दोनों आसंद कौनों को जोड़ा और बराबर में कितना रख दिया 180 डिगरी पासे में X का मन मिल गया 36, 36 का 3 से गुणा तो 108 36 का 2 से गुणा तो 22 फिर मैं पता है कि आमने सामने के कौन बराबर होते हैं तो कौन A बराबर होगा कौन C के कौन B बराबर होगा कौन B के आगे बढ़ते हैं प्रश्न संक्या 6 इसी समानतर चत्रुबूच के दो आसंद कोनों के माप बराबर तो समांतर चत्रपुज के सभी कोणों की माप ग्यात परूँ देखो यह समांतर चत्रपुज है A, B, C, D दो आसन कोणों की माप बराबर है ये भी X है और तो ये भी आपकर कितना होगा X होगा उन्हों बराबर है लिख लेते हैं माना माना परतेक बराबर आसन कोण परतेक बराबर आसन कोण बराबर कितना X आगे लिखेंगे हम जानते हैं की हम जानते हैं की समांतर चत्रपुज के आसन कोण संपूरक होते हैं समांतर कित्रपुज के आसन कोण संपूरक होते हैं अन्य अगल बगल के पॉणों का यो कितना होता है एक सो असे डिगरी अता हो X प्लस X बराबर 180 डिगरी 2X बराबर 180 डिगरी X बराबर 180 भाग दो X बराबर 90 डिगरी X बराबर 90 डिगरी ठीके लिखेंगे आगे की समांतर चत्रपुज के सम्मुज कोण बराबर होते हैं X समांतर चत्रपुज के सम्मुज कोण X समांतर चत्रपुज के सम्मुज कोण बराबर होते हैं अतापरतेक आसन्द कोण की माप कि इतनी है नबबेडिगरी अतापरतेक आसन्द पॉन की माप 90 डिगरी है तो कि देखो X का माइ 90 डिगरी आया है ये 90 हैं तो ये भी 90 हैं और भी 90 हैं तो आपका डी भी 90 हैं निकूल मिला कि क्या होगा ये आपका एक वर्ग होगा आगे बड़े प्रशन संक्या साथ तलगना आकर्ती हो पी एक समानतर चत्रू बोज है हमें X, Y और Z की माप करनी है सबसे पहले देखें होगा तर डिगरी और यह जो वाला कॉन है यह जो यहां पर क्या बंद रहा है एक सरल रेखिक यूग मुद यहां यहां कौन हो पी कौन सा कौन हो पी आप चाहिड इसका नाम कुछ भी दे जाथे हैं मैंने दे दिया एम समझ लेखी है पलग सदर डिगरी बराबर 180 cm कारण लेखिएंगे रेखिक यूग मुद रेखिय यूग मुद इन बहुत अच्छे से बताया था कि जब एक सरल रेखा को दूसरी सरल रेखा काड़ती है तो यहां पर इस परती चेरी बिंदू के एक साइड बनने वाले दोनों कोड़ा का य यहां पर लिख देंगे आगे की वाउर होण होड पी बराबर और इ बराबर xовых यहां परर में लिखेंगे के मांतर चत्रुभूज के सम्मुख कोन बराबर होते हैं समांतर हैं प्रुभूज के सम्मूख क्यों बराबर होते हैं ठीक है यह कारण में मिल गया अब देखो जितना कौन पॉन सा कौन पी एच ए यह जितना पॉन यह वाला है यह चालिश डिगरी है तो कौन वायका मान भी कितना होगा यह लिखेंगे आगे कौन पी एच ए वाला यह वाला कितना है चालिश डिगरी तो यह वाला कौन सा कौन आपका ह एच पी ओ यह भी कितना होगा चानलिश टिगरी बराबर कौन Bali ये च्फी ओ बराबर वाए बराबर 40 तिगरी ररंड क्या है एकान्तर कूर्ण यह बहु कितना होगा,bon चानलिश होगा यह पर कारण लिखेंगे एकान्तर कूंड क Germans offer खान एकान्तर अब देखो, अब मैं कौन सा कौन निकलना है, अब मैं निकलना है आपका कौन जेड़, कौन सा कौन निकलना है, कौन जेड़ निकलना है, तो देखो, कौन ए ह ओ, ए ह ओ, और ये किसके बराबर होगा देखो, ये बराबर होगा आपके, कौन ए इसके, कौन ओ के, अगर आपको ऐसे डारेक समझ में नहीं आ रहा है तो यहां पर हम ऐसे भी कर सकते हैं देखको वाय कमान हमारे पास कितना आ गया चालिश दिग्री इस एम कमान कितना आया था 110 मैं पता है त्रीबुच के तीर नो कोणों का यो कितना होता है तो वैसे भी आप कर सकते हैं देखको यहां पर में ले लोंगा त्रीबुच पी ओ एच रिपुच पी ओ एच मैं आपका जेर प्लस वाय प्लस इसका मनाम देते हैं एम एम बराबर एक सो असे डिग्री दिखेंगे त्रीबुच के पौन योग गोन धिर हम से त्रीबुच के कौन योग कौन धरम से त्रीबुच के तीनों कौनों का योग कितना होता है 180 डिग्री यहां पर हमें जेड ग्याद करना है वाय कमान आया था कितना वाय कमान आया था 40 डिग्री और एम कमान कितना आया है 110 डिगरी बराबर 180 डिगरी तो यहाँ पर आपका जेड बराबर 180 डिगरी माइनस 150 डिगरी तो जेड बराबर कितना आ गया 30 डिगरी यही आपका अभीष्ट अहल है अतर लिखेंगे अतर जब एक्स बराबर कितना आया था एक्स बराबर आया था आपका 110 डिगरी तो यह पर आपका प्रशन संख्या 7 आगे बढ़ते हैं प्रशन संख्या 8 देखो निम्ना आकरतियों G-U-N-S यह पहली आकरती है G-U-N-S और R-U-N-S जो आकरती दूसरे पेज़ पर दियो हुई यह प्रशन संख्या 2 में एक समानतर चत्रुभुज है तो आपको X और Y के मान ज्याद करने है एक्स और L-U-S सबसे पहले समानतर चत्रुभुज G-U-N-S में समानतर चत्रुभुज G-U-N-S में मैं पता है कि आमने सामने के बुजा क्या होती है बराबर होती है तो G-U बुजा S-N के बराबर होगी और G-S बुजा किसके बराबर होगी N-U के बराबर होगी तो यहाँ पर हम लिख देंगे आगे कि G-S G-S बुजा किसके बराबर होगी U-N के लिखेंगे सम्मुक बुजाए और मैं पता है जिसमानतर चुत्रवुज की सम्मूख बटया किसी बड़ाबर होती है यह आप लिघ दे समंूख बूघाए तो देखो GX का मान केतना है? 3X यू-N का मान केतना है? 18 X का मान 18 भाग 3 X का मान कितना आ गया? 6耶 X का मान कितना आ गया 6 cm ठीके गी यू बराबर होगी एस एन की यहां भी कारण क्या लिखेंगे सम्मुख बुजाएं पर मैं पता है कि समांतर चुत्रुबुज की सम्मुख बुजाएं कैसी होती है बराबर होती है यहां पर गी यू का मन कितना है 3y-1 बराबर 26 तो यहां पर 3y माइनस का एक है उदर जाएगा तो पलस का एक 20 पलस एक 3y बराबर 27 y बराबर 27 भाग 3 y बराबर 9 cm कितना आ गया y बराबर 9 cm अतर लिख देंगे अतर एक्स बराबर 3 cm स्वरी एक्स बराबर 6 cm तथा 5 बराबर 9 cm है ठीक यह ओगया आठवे का पहला आगे आठवे का दूसरा प्रश्म यहाँ पर भी देखो हमें वही नियम लगाना है यहाँ पर पर कौन सा नियम लगाना है अब विकर्ण वाला इस मानतर चत्रुबुज के विकर्ण एक दूसरे को परस पर क्या करते हैं समदी बाजित करते हैं देखो Y पलस साथ यानि की इसका नाम दे जेता हूं मैं O देखेंगे O U बराबर होगा O S कारण क्यों की क्यों की समानतर चत्रबूच के विकर्ण क्यों की समानतर चत्रबूच के विकर्ण एक दूसरे को समध्वीभाजित करते हैं समानतर चत्रबूच के विकर्ण एक दूसरे को दोस्तमान भागो में क्या करते हैं विबाजित करते हैं तो O U का मान कितना है Y पलस सेवन और O S का मान कितना है 20 तो Y बराबर 20 माइनस साथ आगे देखो य का मन कितना आएगा 20 में से 7 गया तो 13 सेंटिमेटर कितना आगया 13 सेंटिमेटर आगे लिखेंगे इसी तरह इसी तरह देखो O N यी किसके बराबर होगा O R के तो आगे लिखेंगे कि O N बराबर O R O N का मन कितना है X प्लस Y O R का मन कितना है 16 तो X प्लस, Y का मन कितना आया है? 13, बराबर 16, X बराबर 16 में से 13 को गटाना है, तो X बराबर कितना आजाएगा? 3 cm, कितना आगया? 3 cm, देखेंगे अतर X बराबर 3 cm, तथा Y बराबर 13 cm, यह हो गया आपका प्रश्न संक्या 8, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संक्या 9 की तरफ, प्रश्न संक्ति में, R, I, S, K, तथा C, L, U, E, दोनों क्या है? समानतर चत्रुपुच, हमें किसका मन निकलना है? हमें X का मन ग्याद करके बताना है, कमान X का मन हमें ग्याद करके बताना है, तो देखो, सबसे पहले यहाँ पर आपको उच्छे से समझना है कि दो देखो, मैं इसको दूसरे रंग से बना देता हूँ, यह R, I, यह I, S, और यह आपका K, R, यह क्या है? यह आपका एक अलग चत्रुपुच है, खीके, R, I, S, K, भही देखो, भही दूसरा कुन सा है? दूसरा है आपका C, L, U, E, यह दूनों आपको उच्छे से ज्यान रहना चाहिए. तो सबसे पहले हम बात करें समानतर चत्रुपुच, R, I, S, K की, इसकी बात कर रहे हैं, R, I, S, K की, लिखेंगे समानतर चत्रुपुच, समानतर चत्रुपुच, R, I, S, K में, ठीके? देखो, जितना कौन R, I, S होगा, जितना कौन ये R, I, S है, उतना का उतना क्या होगा? कौन आपका होगा? कौन सा? कौन के? तो यहाँ आपर लिखेंगे कि जितना कौन R, I, S है, उतना का उतना कौन के है, बराबर 120 तेगरी. कारण क्या है? कारण है, सम्मुख कौन? समानतर चत्रुपुच के सम्मुख कौन बराबर होते हैं समांतर त्रुगुज के सम्मुख कौन बराबर होते हैं ठीके? अब देखो आगे देखो ये देखो मारे पास आई कमांग कितना आगया 120 डिग्री अब इस आई के जो पास वाला कौन है इसको मैं क्या देता हूँ? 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 क्या से पॉनन मिला कितना करें चर्णीक माइन तो 20 दिग्रीग बराबर 40 कि फच्ञाय पिरलि हितना ये ये मकमनमन तेना जारकती वह में अभाद यॉफ्test तो सब्सक्र पहलाइल को कि पॉर्ण कि किसके बराबर कोन आईawan इसका जो संगत कोने वो कितना होगा साड़ ठीक लिए यह पता लग गया अभ देखो अभी हमने दे दिया इसको देता हो मैं मैं थो का नाम देता हो एंट अब यहां पर इन कॉन बन एम यह वर यह कौन सी रहा पता है तरी पूछ के ती नो कोनों के यो कितना होता है 180 डिग्री होता है तो आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर जो कौन C है कौन C है वो किसके बराबर होगा कौन L के बराबर होगा कौन L के बराबर होगा कारण क्या है कारण है यह संगत कौन है यहाँ पर देखो जो यह वाला कौन बंद रहा है के अंदर वाला कॉन यह यहां पर देखों लिखेंगे कुन सा कोन पौर ए-C और आपका E-C-I-E-C-I यह वाला कॉन यह जो C के अंदर की तरब बनाए ना यह वाला कॉन बराबर होगा कौन L के, क्यों? बराबर में 70 डिगरी, कारण लिखेंगे संगत कौन कारण क्या लिखेंगे? कारण लिखेंगे हम संगत कौन क्या आपर दो समानतर रेकाओ को प्रतिचत कर रही है तो उसके एक भाग में बिनने वाले कौन क्या कलाते हैं? संगत कौन देखो यहां पर ऐसी इस्तती है ये ये है ना और ये वाली इस्तती है तो ये वाला कौन इस वाले कौन के बराबर होगा ये कौन एल है और ये कौन ये बंदू कौन सा है सी बिंदू तो ये वाला कौन और ये वाला कौन उन्हों आपसमें बराबर है तो ये 70 डिगरी है तो यह भी क्या होगा सिप्तर डिग्री को अब देखो यहां पर इतरी पुछ बंद रहा है ना इस तरी बूच में देखो एम एन और आपका कॉंसा कॉंट इसी आई वाला को यहां पर आगे लिखेंगे एम प्लस एन प्लस पॉर एसी आई बराबर कितना बराबर आपका एक सोस्टिग्री कार लिखेंगे तरी बूच के पॉन योग गॉन दरम से तरी बूच के पॉन दरम से अब वी मैं वापिस समझाओंगे आपको अफो पंचल मतले देखो एम कमन कितना आया था साथ तक एएन कमन हमें ग्याषli हरी तर्दम न हमें जैच करना है और एसी आई का मन कितना आया तो टीwich है एक सॉ और हो असी डिंगरी यह बराबर एक सु असे डिन मानिस एक उने अवराबर कितन आगया 15 zij डिन रहेखो यहाँ पार य्यू यह स्टतिए तो इसके अंदर यहाला कुण कितना आया साथ ये कितना आगीया सितर तो यिole अजाएगा मारे पास ये आ जाये के अ मारे पास 50 तीग की इतना घाएगा 50 ऐस करो अता ऑगिस इड़ा मिकर ना ता एक सितर इसका मन निकलना साट यह सित्तर है और यह कितना है पच्चास यह पच्चास ते गिरike इतना होगा पच्चास Woo सिरसा बिमुक क्वान ओर यहи हैं में पहले के बता ना तो यह समयन तो स्ञाषि को सबसे पहले कौन के किन 이 किसके बराबर सम्मू Sebastон अमने सामने के बराबर बाबर से हैं यह एक सबीस हो गया तो यह बीए पी सबीस हो गया अब देखो यहाँ पर क्या स्तिती बन रही है यह इस तरह के, यह 120 है तो यह कितना होगा, 60 तुझ इसको अमने क्या नाम दे दिया, m, m का मान कितना आ गया, 60 तुझ ठीक, अब देखो, दूसरी स्तिती यहाँ पर बन रही है, यह E है, यह C है, और इधर क्या है यू, तो जो L कौन है वाल ये पी कूण ये पी कितना है सिंटरं गया इसके बराबर एल के बचेघ क्यों क्योंकि संगत कौन के ह्एट फिर हमने देखा है वहारे पास दो कौन आगे इस तरी कुछ की अंदर ऐसी इस्तती बन रही है यह यह कौन रहा है एक पॉर आ गया साथ विसरा आ गया सित्तर तो तीसरा हमने क् Подशीर म्में क्या स्छक्र breakingा सी होता है तो प्रashna संक्या आपका 10 वनसा प्रashna संक्या 10 बताईए कैसे यह आकर्ति एक सम्लंब है इसकी कुण सी दो बुज़ाय समानतर है यहाँ पर किया है कि देखें सॉलिसंड यहाँ पर क्या दिया हुआ है तो यहां कोण N प्लस कोण L बराबर 100 बराबर कितना दिया हुआ है 100 degree प्लस 80 degree यान कि 180 degree मतलब यहां से मैं पता लगा कि आसन्न कोण क्या है समपूरो क्या है अगल बगल के कोण आयो कितना है 180 degree समपूरो क्या है आशन कॉण संब्पूरत है, जब आशन कॉन संब्पूरत है, तो अता हो, अता हो आपकी एन एम और क्ल यह आपकी होगी समान्तर, क्यासी होगी समान्तर होगी तो कि कि एन एम भुजा और के एल भुजा क्या होगी समानतर होगी अतो अतर के एल एम एन या है एक समलम्ब आगे सोज में हमने क्या समझा कि देखो कौन एम और कौन एल इन दोनों कोनों का जो कितना हो रहा है एक सोसी यानि यह दोनों कौन से कौन है आसन्न कौन है और इदि आसन्न कौन समपूरक है तो आसन्न कौन को बनाने वाली जो भुजा है वो कैसी होगी समानतर होगी तो आसन N, M, समानतर होगी किसके? K, L, K और यदि भुजाओं का एक यूग में समानतर हैं इसका मतलब वो कौन सा चत्रुपुज है? इसका मतलब वो आपका एक समलम चत्रुपुज है आगे बड़े प्रशन संख्या 11 आकर्ती में कौन C का मान गया करना है? यदि A, B, B, U, G, D, C, K, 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 कौन हैं वो कैसे होंगे संपूरा होंगे यह दी भुजय आपस में समानतार है तो इनके जो आसन्द कौन है वो कैसे होंगे वो होंगे संपूरा यहाँ पर लिख देंगे अतवर 120 डिगरी पलस कौन C बराबर 180 डिगरी तो कौन C बराबर 180 डिगरी माइनस 120 डिगरी तो आपका जो कौन C का मान है वो कितना आगया वो आगया आपका 60 डिगरी यहीं हमें हल करके बचाना तो जैसा आप इपने दस्वे प्रशना किया था वैसा का इपैसा इजर उल्टा करना है यहाँ पर भुजय समानतर दी हुई ह तो मैं आसन्द कौन निकालना है और मैं पता है कि जब भुजय समानतर होती है तो उन भुजयाओ को बनाने वाले जो आसन्द कौन है वो कैसे होते हैं संपूरक होते हैं है दूनों का यह कितना होगा 180 डिगरी होगा आप चाहिए तो इदर कारण लिद सकते हैं कि आसन्द क किस था तो कौन सी कितना आ गया कौन सी आ गया आपका 60 डिगरी आगे बढ़ते हैं प्रश्न संक्या बार हो दिया हुआ है आकरती में कौन पी और कौन एस की माप जयाद करने हैं कौन सा कौन पी और कौन एस ये कौन पी है और कौन एस है इसके माप निकालने है यदी एस प SP, ये भुजा, इसके समानतर है, R, Q के समानतर है, और लिखा हुआ है, कि यदि आप कौन R ग्यात करते हैं, तो क्या कौन P को ग्यात करने की एक से अधिक विधी है, ये आपको बताना है, तो सबसे पहले देखो, स्वाल लुजा, यहाँ, देखो, ये दोनों भुजा कैसी है, समानतर है, इसका मतलब कौन P प्लस पौन Q बराबर क्या होगा, 180 डिगरी, आसन्द कौन समपूरक है, लिखेंगे, आसन्द कौन, यह अगल बगल के कौन, जैसे है, समपूरक है, तो यहाँ से, आर कामान, स्वारी, पीओर क्यो निकानना है, तो यहाँ से धिखो, कौन P प्लस Q कमन, 230 बराबर, आर कामान त contributes दिया उए, बेना, बराबर में180 डिगरी, तो कौन P बराबर, 180 डिगरी, तो कौन पी बराबर कितना आगया, पौन पी बराबर आगया, आपका, 50 डिगरी, युए थूंकी वर आर बनाइबर कितना द्या हुए नब एकरी यह ङया हुए अथर वरस और कउना युड़ुन समपुरा पॉन ए वर्यर्स प्रलस पॉन आर मनावरे त्यर्डरी पॉन तो कौन S बराबर 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री तो यहां से कौन S का मन कितना आ गया 90 डिग्री तो कौन S का मन कितना आ गया 90 डिग्री ही का मन आ गया 50 डिग्री और इसका मन आ गया आपका 90 डिग्री ठीक अब देखो अब आगे कौन P को ग्याद करने की एक से अधिक विधी तो वो हम आगे लिख लेते हैं लिखेंगे कि हाँ कौन P को ज्यात करने की एक से अधीक वीधी है कैसे हैं मैं पता है कि चत्रोःभूच के चारो कौनों का योग कितना होता है आपका वो होता है तीन सो फ़ारग्लिघ मड़ूच से यहां पर लिख देंगे पॉन P-C.Q. और और P-C排 ब्रयाबरूच लेफ द्यूट लिखेंगे चत्रोःभूच के के पॉन योग घौन दर्म से तो तरो गोज के ऑन योग गोण द्रम से तो देखो यहाँ पन हम एक प्र जार्ट गरना है, यूँ कुछ नहीं कितना है एक 103 दिग्री आर कितना है निपर डीग्री और एसु कितना है निपर डीगरी बराबर में 360 दिग्री तो कॉन P पर इन सब को जोड़ दिया कितना आ गया, 310 डिग्रे, पराबर 360 डिग्रे, तो कॉन P साथ डिग्रे, माइनस 310 डिग्रे, तो कॉन P जाएगा, वो हुँ जाएगा आपका 50 डिग्रे, यह हम ध्याद करके बताना, गीके तुटरा हमने, आज की स्ट्रास में आपकी प्रषनवाली 3.3 के सभी प्रषनों के हल बहुत अच्छे से जान लिए हैं उम्मीद करता हूं सभी प्रषनों के हल आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे क्लास देजने के लब सुबी का दन्यवाद यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, सेर और सबस्क्राइब जरूर करें आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली क्लास में तब दद के लिए आप सबको जै हिंग जै अप